फ्रेंड, आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। तो यहाँ पास मैं कुछ इस ये जो हमने ये सीरीज चालू की है तो इसके बारे में मैं कुछ आप लोगों को कुछ विशेष बातें बताना चाहूँगा कि आखिर क्यों इसको चलाने की ज़रूरत पड़ी। यहाँ पास से इसका सिर्फ पर्पज़ सिर्फ आपको उस पर करंट या उस करंट बता देना या जो भी तो एनालिसिस कर देना, सिर्फ इसका उद्देश्य सिर्फ वही बस नहीं है, बल्कि इसका उद्देश्य ये है, ख़ासतौर पे ये, ये देखा जा रहा है कि UPSC के एग्ज़ाम में जो करंट का तो जो पोर्शन है तो करंट का काफ़ी ज़्यादा बढ़ता ही जा रहा है ना। तो जैसे कि चाहे प्री हो या मेंस हो या यहाँ तक कि हमारे इंटरव्यू हो, तो इसमें जो है तो ये करंट का तो इसकी वैल्यू तो डे बाई डे इंक्रीज़ ही होती जा रही है। लेकिन ख़ास तौर पे यहाँ पास है कि जैसे हम यहाँ पास हमारे पास आज इतने सोर्स है, इतनी बम्बार्डिंग है करंट की, तो वो तो हम कहीं से भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पास द हिंदू के भी बहुत से ऐसे सोर्स हम बिल्कुल कर सकते हैं उनको। लेकिन हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के साथ एक चुनौती ये देखने को मिलती है, वहाँ पास वो करंट तो पढ़ लिए, चाहे वो उसका इंग्लिश हो, लेकिन जब हम लिखते हैं तो मेन चुनौती हमारी मेंस राइटिंग में होती है, मेंस आंसर राइटिंग में, जहाँ पास की हम चीज़ें तो उसको इंग्लिश में पढ़ते हैं, लेकिन हमारे माइंड में वो चीज़ उसका जो तकनीकी शब्द हिंदी का होता है तो वो क्लिक नहीं कर पाता है। और दोस्तों मेंस की जो राइटिंग होती इसमें यदि हम अपने जो माध्यम है, माध्यम से हम इतर जाकर के यदि अदर लैंग्वेज का प्रयोग करके उसमें लिखते हैं तो निश्चित तौर पर इसमें जो, जो चेक करने वाला हो तो उसमें बिल्कुल ही नकारात्मक असर पड़ता है, तो इसका बहुत प्रभाव होता है। तो हमारा उद्देश्य यहाँ पर इस सीरीज़ के ज़रिए सिर्फ यही है कि हम जो है तो अपनी भाषा में अच्छा से अच्छा कंटेंट वो करें और जो करंट में जो है तो उसको तकनीकी शब्दावलियों के साथ बेहतर तरीके से मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी उसको देखते चलें। तो इससे ज़्यादा मतलब कि एक हमारे माइंड पे व्यू बनेगा और उससे बहुत ही ज़्यादा इसके सकारात्मक असर पड़ता है। हमारी जो है तो पूरे प्रकार से क्लैरिटी ज़्यादा होती है और चीज़ें जो होती है तो इंग्लिश में तो हम उसको पढ़ लेते तो वो अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी आंसर राइटिंग में भी जो हमारी टर्मिनोलॉजी जो तकनीकी शब्द होते हैं तो वो भी हम प्रयोग करने में कहीं भी हमें मजबूरी में वो चीज़ें माइंड हिंदी में नहीं आती हैं तो फिर हमें इंग्लिश में ही करना पड़ता है, तो उसका तो नकारात्मक असर पड़ता है। तो पर्पज़ इस सीरीज़ का यही है कि बेहतर तरीके से हिंदी में बेहतर कंटेंट यहाँ पास आपको प्रोवाइड करवाने की। तो आज हम यहाँ पास देखते हैं कि कुछ काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल हैं। तो यहाँ पास दोस्तों हाँ ये है कि इसकी जो है तो ये जो सीरीज है तो इसकी पूरी आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। आज काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल हैं, निश्चित तौर पे इसके आपको सकारात्मक पॉइंट बिल्कुल मिलेंगे और यहाँ पर निश्चित तौर पे इसका जो भी तो कुछ ना कुछ मतलब प्रोडक्टिविटी आपको निश्चित तौर पे देखने को मिलेगी। इसको आप अंत तक देखिएगा ज़रूर। तो आज का पहला आर्टिकल देखते हैं, ये भरत झुनझुनवाला का बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है। ये तो ऐसे भी एक बहुत ही मतलब इकोनॉमिस्ट रहे हैं, I am आई अहमदाबाद, तो ये बहुत ही बेहतरीन वो हैं। तो चलते हैं अपने आर्टिकल पे।
ये जो है तो भरत झुनझुनवाला जी का जो है पुख्ता उपाय कर मंदी से निपटा, जो वर्तमान में जो अपना आर्थिक मंदी का दौर है, तो इन्होंने बहुत ही अच्छे इनोवेटिव आइडिया बताए हैं यहाँ पास अपने इस आर्टिकल के जरिए। निश्चित तौर पे हम इनका प्रयोग अपने मेंस के आंसर राइटिंग में बहुत ही बेहतर तरीके से कर सकते हैं। और ये सिर्फ आज ही नहीं बल्कि ये मतलब बहुत ही बेहतर इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाए तो बहुत ही इनोवेटिव आइडिया, ये आपको बुक वगैरह में कहीं भी नहीं मिलेंगे जो इनके व्यू हैं, बहुत ही बेहतरीन व्यू हैं। तो इसको हम अच्छे से देखते हैं इस आर्टिकल को कि इसका टाइटल है कि सरकार को चाहिए कि वह खपत पर नियंत्रण करे और निवेश बढ़ाए। निवेश से तो कर्ज लेना नुकसानदेह नहीं है, यानी कि जैसे अपनी जो है तो राजकोषीय जो है तो उसको हमने धारा थ्री पॉइंट थ्री करके रखा हुआ, तो उसी पे कुछ ये फोकस करते हैं और काफ़ी अच्छे इनोवेटिव व्यू देखते हैं देते हैं। तो जैसे उसने उन्होंने बताया कि जैसे कि आर्थिक मोर्चे पर जो सुस्ती के बीच यहाँ पर उसके निपटने के लिए जो कदम सरकार के द्वारा भी उठाए ही जा रहे हैं उसमें ना डे बाई डे, तो उसमें से जो है तो उसके लिए कुछ सरकार ने कुछ काफ़ी मतलब कदम भी उठाए, जैसे कि जो छोटे बैंक है तो उनका विलय भी किया गया है यहाँ पास, सरकारी बैंकों को मर्ज किया, अभी हाल ही में जो दस बैंक भी मर्ज किए गए हैं। तो कुल अब टारगेट भी है कि अप्रॉक्स लगभग बारह बारह सरकारी बैंक रखने का सरकार का है, जिससे कि उनकी थोड़ी सी एफिशिएंसी है, उनकी दक्षता में भी थोड़ा काफ़ी बढ़ेगी, तो इससे भी थोड़ा सा अपनी इकोनॉमी में सकारात्मक असर होगा। तो ये तो ठीक ही है। साथ वहाँ पास ये चीज़ देखने को मिली जो है तो पिछले वर्ष में जो सरकार ने लगभग ढाई सौ हज़ार करोड़ रुपए इन बैंकों में डालने की, जो सरकारी ये बैंक है तो इनमें डालने की योजना बनाई थी, तो उसकी तुलना में यदि आज कंपेयर किया जाए तो बैंकों में जो है तो वो बाज़ार की हैसियत से मात्र दो सौ तीस हज़ार करोड़ रुपए ही बचे, मतलब कि नकारात्मक ही स्तर पर रह गए। यानी जो पूंजी है तो वो पूंजी का जो मौजूदा स्तर है वो नकारात्मक पे चला गया है, यानी कि वो पूंजी को पूरी तरह से सेव भी नहीं कर पाए, अपना जो है जो लागत थी उसको भी नहीं सहेज के रख पाए। तो इसमें यहाँ पर इन्होंने मतलब कि राइटर ने अपने व्यू दिए हैं कि ऐसे में सरकार को कैसे कदम उठाने चाहिए इस तरह की स्थिति बनती है तो। तो यहाँ पर जैसे उन्होंने कहा कि जैसे कि स्टेट बैंक को छोड़ करके शेष सभी सरकारी बैंकों का निजीकरण कर देना चाहिए, तब सरकार का जो जब निजीकरण किया जाएगा तो उससे दो सौ तीस हज़ार करोड़ रुपए की भारी रकम मिलेगी और इस रकम का हम यूटिलाइजेशन सर्विस सेक्टर पे करे, किया जाएगा। सर्विस क्षेत्र पे जब इसका यूटिलाइजेशन कर दिया जाएगा तो उससे क्या होगा, इसमें से क्या कर सकते हैं, इससे अपनी जो सेवा है तो उसको इम्पोर्ट मतलब कि एक्सपोर्ट करने के लिए काफ़ी कुछ किया जा सकता है। इन ये जो इनकम इससे होगी तो, तो सेवाओं के निर्यात में जैसे कि उदाहरण के लिए कह सकते हैं कि हर ज़िले में विदेशी भाषा को पढ़ाने के केंद्र बना सेंटर खोले जा सकते हैं। वहीं भारत के जो अध्यापक हैं उनको सब्सिडी दे करके दुनिया में देश विदेश में संस्थानों में तो वहाँ पर पढ़ाने के लिए भेज भेज सकते हैं। तो इससे सर्विस का हमारे एक्सपोर्ट होगा, तो इससे हमें जो है तो फॉरेन करेंसी का भारत में और ज़्यादा मतलब कि आएगी। साथ ही इससे उन्होंने ये भी बताया कि जैसे भारत में जो विदेशी भाषाएँ हैं कि उनकी फ़िल्में बनाने जैसे भी कुछ मतलब काफ़ी इनोवेटिव आइडियाज़ कर सकते हैं, इससे भी कुछ ज़्यादा मतलब कि हमारा सर्विस सेक्टर का एक्सपोर्ट ही होगा, तो इससे काफ़ी मतलब सकारात्मक इसके परिणाम देखने को मिल सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जैसे सरकार को बैंकों पे जो लगातार पूंजी डालने के जो समस्याएँ आए दिन देखी जाती है तो उससे जो है तो उसकी बजाय भी यहाँ पास हमारे जो सर्विस सेक्टर है तो उसके डेवलपमेंट में ज़्यादा मतलब वो देखने को मिलेगा, उससे उसको बूस्ट ज़्यादा करने पे ज़्यादा बेहतर आउटपुट उसके मिल सकते हैं। तो राइटर का वहीं राइटर दूसरा सजेशन वो देते हैं, दूसरा उपाय उन्होंने बताया कि जो निवेश के लिए कर्ज लेने का उन्होंने सलाह दिया है कि इन्वेस्टमेंट करने के लिए जो कर्ज लेना कोई मतलब ये नकारात्मक नहीं है। हालांकि जो सरकार ने जो पाँच वर्षों में जो वित्तीय घाटे पर तो काफ़ी नियंत्रण तो रखा हुआ है ना, उसमें काफ़ी अच्छी सफलता भी सरकार को मिली है। 2013-14 में जो सरकार का वित्तीय घाटा 4.4 था तो 18-19 में उन्होंने 3.4 तक उसको लाकर रख दिया। तो ये भी काफ़ी मतलब कि राजकोषीय अनुशासन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो काफ़ी उन्होंने अपनी तरफ से अच्छा ही रखा है। लेकिन यहाँ पर यदि देखा जाए कि जो वित्तीय घाटा, जो वित्तीय घाटा को ये डिराइव किया गया, जैसे कि जो सरकार बाज़ार से उधार लेकर के खर्च करती है तो वो तो अपना वित्तीय घाटा होता है, ठीक है, तो वो रकम होती है। जो वित्तीय घाटे में जो कटौती है तो उसका अर्थ कैसे है कि सरकार अपने खर्चों पर नियंत्रण कर रही है और जो उधार कम ले रही है। तो यहाँ पर ये देखा गया कि जैसे कि अर्थव्यवस्था की स्थिरता के लिए बहुत ज़रूरी तो है, नहीं तो इससे क्या होगा कि इन्फ्लेशन ज़्यादा बढ़ सकती है ना। तो इसके लिए और जो निवेशक हैं तो इससे मतलब अस्थिरता आएगी तो कोई भी निवेशक जो होगा तो निवेश करने बाज़ार, भारत के बाज़ार में निवेश भी नहीं करेगा अच्छे से, उससे भी थोड़ा सा वो हिचकिचाएगा। तो इससे बढ़कर के और भी आगे कदम हम उठाने की ज़रूरत होगी। जैसे उदाहरण के लिए उन्होंने बताया कि जैसे सरकार है तो उसके वित्तीय घाटे में जो कटौती हासिल की है तो उसमें से ये थोड़ा सा जैसे कि वित्तीय घाटा है तो वित्तीय घाटे में कटौती सरकार ने तीन चौथाई हिस्सा जो है तो पूंजी खर्चों में कटौती का है। जो वित्तीय घाटे जो अपना मतलब कि सरकार ने बैलेंस बनाया है तो उसमें जो है तो लगभग लगभग पचहत्तर परसेंट हिस्सा जो है तो वो किसका है, पूंजी खर्च में कटौती किया है सरकार ने। और वहीं जो है तो वन फोर्थ हिस्सा जो है तो सरकार की खपत में कटौती किया है। यानी कि ये एक प्रकार से जिस चीज़ में करना चाहिए तो उसमें यथोचित तरीके से नहीं किया गया है, बल्कि जो है तो अपनी खपत में कम कटौती की गई है, और जबकि पूंजी खर्चों में ज़्यादा कटौती की गई है। जबकि होना ये चाहिए कि अपनी जो सरकार की खपत है तो उसमें ज़्यादा कटौती करके पूंजी खातों में जो पूंजी खर्च है उसमें कटौती को कम करना चाहिए, बल्कि उसको बढ़ाना चाहिए, मतलब कि उसमें ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। तो जो इससे क्या हो जाएगा कि जो पूंजी निवेश जो है तो कम कर दिया है सरकार ने, तो इससे थोड़ी ये तो ठीक उसी प्रकार से हो सकता है जैसे पूंजी निवेश कम करना कि दुकानदार जैसे कोई हो तो वो घर में एयर कंडीशनर लगाए रखे और दुकान से अपने हटा दे, जहाँ पास उसको ज़रूरत है, जहाँ पास मतलब कि उसकी दुकान में कुछ और ज़्यादा अट्रैक्शन के कुछ सोर्सेज हैं तो उसको हटा दे और घर पे वो चीज़ लगे, तो उस प्रकार से तो मतलब कि नकारात्मकता तो उसकी बनी ही रहेगी, उसमें ज़्यादा उस तरीके से खपत, ये एक प्रकार से खपत को ही शो करता है, ये खपत बढ़ ही रहा है।
तो जो इसमें जो है तो इसका सर अर्थव्यवस्था पे जो है तो डायरेक्ट ही असर पड़ता है इन चीज़ों का। तो जो है क्या करना चाहिए कि सरकार की जो खपत है तो उसमें मुख्य खपत के स्रोत क्या हैं सरकार के, जैसे जो हमारे कर्मचारी हैं तो उनको देने वाला जो वेतन वगैरह है तो इन पे ज़्यादा खर्च सरकार का खपत होती है सरकार की। तो यदि सरकार क्या करे कि इन जो कर्मी हैं तो उनको कर्मचारी वगैरह हैं तो इनको जो बढ़ा चढ़ कर जो वेतन देती है तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा कहाँ जाता है, ये कहाँ इन्वेस्ट करते हैं, या तो सोना खरीदते हैं या विदेशों में निवेश कर देते हैं या पर्यटन में अथवा ये विदेशी माल खरीदते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारा नुकसान ही होता है। इससे हम ये एक प्रकार से इम्पोर्ट ही है, इम्पोर्ट को बढ़ावा कर रहे हैं। हमारी जो अपनी करेंसी तो मतलब कि उसका वो ही हो रहा है, है ना। तो इसके बजाय यहाँ पास ये कर सकते हैं कि हमारी जो ये रकम है तो देश से ही बाहर चली जाती है। सरकार जो इनको देती है ये रकम ये दूसरे देशों मतलब कि बाहर इन्वेस्ट करते हैं, यहाँ अपने देश पे नहीं आ पाती वो अच्छे तरीके से। तो उसका यूटिलाइजेशन के लिए यही मतलब कि ये रकम जो है देश से बाहर ना जाए तो उसको रोक ले रोकने के लिए कर सकते हैं हम कि जो अर्थव्यवस्था है तो ठीक इसके लिए सरकार को ये चाहिए कि जो सरकारी खपत है उस पर कुछ नियंत्रण करे और निवेश पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो निवेश करने से क्या होगा कि निवेश करने के लिए हाँ सरकार क्या कर सकती है कि उसमें कर्ज ले सकती है। निवेश करने में निवेश करने के लिए कर्ज लेना कोई नकारात्मकता नहीं, नुकसानदेह वो नहीं हो सकता, क्योंकि वो आगे प्रॉफिटेबल ही होगा, उसके आउटपुट अच्छे ही निकलेंगे। क्योंकि जो उद्यमी होता है तो जैसे कि कर्ज लेकर दुकान लगाता है, समस्या तो तब होती है जब कर्ज लेकर के वो खपत की जाती है, मतलब कि खपत करे, यदि अपने पे ही वो इन्वेस्ट करे उस चीज़ का, मतलब कि उसका खपत करे, उसका कोई मतलब कि उसको ए, किसी भी बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ना करे तो वो तो फिर निश्चित तौर पे एक नकारात्मकता उसकी हो सकती है। तो इसलिए सरकार को इस समय दो काम करने चाहिए। यहाँ पर ये राइटर के व्यू हैं कि एक तो सरकारी खपत को क्या कर देना चाहिए, सरकार को फ्रीज कर देना चाहिए, एकदम से उसको बंद कर देना चाहिए। और वहीं जो सरकारी कर्मी के जो वेतन है तो उनको भी फ्रीज कर देना चाहिए। और वहीं जो है दूसरा कि निवेश करने के लिए जो है तो विशेष प्रकोष्ठ बना करके निवेश को ज़्यादा फोकस करना चाहिए निवेश पे। और तीसरे उपाय उन्होंने वो सुझाया है कि जो है तो आयात का टैक्स बढ़ा देना चाहिए, जो इम्पोर्ट ड्यूटी वगैरह है तो इसको इंक्रीज़ कर देना चाहिए। तो इससे क्या होगा कि जो विदेशी चीज़ों का जो हम आयात ज़्यादा करते हैं तो हमारे इससे आयात कम होगा और जिससे कि हमारे एक्सपोर्ट को भी थोड़ा सा बूस्ट मिलेगा। तो ये उनके मतलब कि राइटर के व्यू हैं। तो वहीं सरकार ने जो है तो छोटे उद्योगों को कर्ज मुहैया कराने के लिए हालांकि कई कदम तो उठाए हैं, लेकिन जैसे कि जीएसटी में रिटर्न भरना है तो उसकी जो प्रोसेस है तो काफ़ी सरल बना दिया है। तो इन कदमों का हालांकि सरकार का स्वागत योग्य कदम है इतने, लेकिन ये सफिशिएंट नहीं है। तो इनके लिए क्या करना चाहिए कि जो छोटे उद्योग हैं तो छोटे इनमें से सरकार ने अपनी तरफ से तो कदम उठाए हैं काफ़ी, लेकिन फिर भी जो छोटे उद्योग हैं तो इनका बेहतर तरीके से इसके लाभ नहीं ले पाते हैं और वहीं जो है तो उनकी समस्या बनी रहती हैं। और दूसरी ओर यहाँ पर जो चीन से जो माल आ रहे हैं सस्ते, तो वो इनके सामने मतलब कि चीन के माल के सामने हमारी जो छोटे उद्योगों की वो तो टिक नहीं पाते हैं, जैसे प्रतिस्पर्धी नहीं हो पा रहे हैं।
और इसकी एक वजह ये भी है कि जो चीन में जो श्रमिक है तो उनको रखने और निकालने की छूट है, मतलब वहाँ पर जो श्रम कानून है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि वो ठीक ठाक है, कंपनियों के अनुकूल हैं, तो जिससे क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा प्रतिस्पर्धा हो जाती है, तो श्रमिक जो है तो ज़्यादा मेहनत करते हैं तो निश्चित तौर पर प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। तो वहाँ के जो मतलब कि सस्ता श्रम वहाँ पास है तो ज़्यादा जो प्रोडक्ट होता है तो प्रोडक्ट का दाम भी काफ़ी सस्ता हो जाता है। तो इसीलिए वह सस्ते दाम पे हमारे यहाँ पर मतलब कि उस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहा है चीन। तो यहाँ पास जो है तो जबकि हमारे यहाँ जो है तो श्रम कानून की थोड़ी कुछ जटिलताएँ भी हैं, तो इस वजह से हमारे जो प्रोडक्ट होते हैं तो काफ़ी महँगे भी हो जाते हैं, तो इसीलिए ज़्यादा मतलब कि उसकी चीन के माल के सामने टिक नहीं पाते हैं। तो जो भारतीय श्रमिक की जो तुलना में हमारे जो है तो जो चाइनीज़ श्रमिक हैं वो दोगुना उनकी उत्पादकता है, तो यहीं से देखा जा सकता है कि निश्चित तौर पे प्रोडक्टिविटी भी दोगुनी जब उनकी है, तो इसीलिए जो है तो चीन का माल जो है तो ज़्यादा सस्ता हो जाता है। तो जो छोटे उद्योगों हैं तो उनको बचाने के लिए ज़रूरी ये है कि जो चीन से जो आयात होने वाले जो सामान हैं उन पर इम्पोर्ट ड्यूटी को काफ़ी बढ़ा दी जाए, आयात कर को बढ़ाया जाए, जो कि जो है मुख्य रूप से जो छोटे उद्योग द्वारा बनाए जाते हैं। वहाँ पर जो छोटे उद्योग हैं उनके द्वारा जो बनाए जाने वाले गुड्स वगैरह हैं तो उन पर इम्पोर्ट ड्यूटी बढ़ाने की बात यहाँ पर की जा रही है। इससे क्या होगा, जो छोटे उद्योग हैं उनको थोड़ा सा कुछ राहत मिलेगी और इनके द्वारा जो है तो अधिक श्रमिकों को भी रोज़गार दिया जाएगा और बाज़ार में मांग बढ़ेगी। तो इससे क्या होगा, जो मंदी का जो ये चक्र चल रहा है तो वो भी थोड़ा सा टूटने टूटेगा। और वहीं चौथा उपाय राइटर ने यह सुझाया है कि जो छोटे उद्योग हैं तो उनको जो जीएसटी में भी छूट दी जाए, क्योंकि वो जीएसटी के जो छूट का लाभ अच्छे तरीके से नहीं उठा पा रहे हैं। जैसे कि कंपाउंड स्कीम की जो यदि बात की जाए तो ये समस्या ये आती है कि जो कंपाउंड स्कीम में है कि वो इनपुट पर जो जीएसटी पर जो उनका रिफंड होता है इनपुट टैक्स, तो वो उनको नहीं मिल पा रहा है बराबर से। तो इसके कारण क्या होता है कि बड़े उद्योग हैं तो बड़े उद्योगों के लिए तो ये प्रॉफिटेबल है क्योंकि उनको इनपुट मिल जाता है जीएसटी का जो है, लेकिन छोटे उद्योगों को नहीं मिलता है। तो इसीलिए क्या करते हैं कि जो बड़े उद्योग हैं तो वो क्या करते हैं कि दूसरे बड़े बड़े उद्योगों से माल खरीदते हैं, छोटे उद्योगों से नहीं खरीदते हैं। तो इससे क्या है कि एक बड़ा उद्योग है तो दूसरे बड़े उद्योग से माल खरीदेगा तो जो बेचने वाले बड़े उद्योग हैं तो उनके द्वारा अपने इनपुट पर दिए गए जीएसटी का जो सेट ऑफ खरीदने और बड़े उद्योग को मिल बड़े उद्योगों को मिल जाता है वो, लेकिन जो छोटा उद्योग है तो उसको नहीं मिल पाता है जो कंपाउंड स्कीम का अच्छे सही तरीके से लाभ। तो इसीलिए क्या है कि इसको भी थोड़ा सा सरकार को इस दिशा में भी ध्यान देने की ज़रूरत है, जिससे कि उनके छोटे उद्योगों को भी जीएसटी में ठीक ठाक छूट मिल सके। और वहीं पर जैसे कि इसलिए जो बड़े उद्योग है तो उनकी जो प्रवृत्ति यही बनी एक प्रकार से माइंडसेट हो जाती है, दूसरे बड़े उद्योगों से ही माल खरीदे, ना कि छोटे उद्योगों को भी इस तरह भी वो इग्नोर कर देते हैं, तो इससे समस्या उनकी ज़्यादा बन जाती है। तो इसका उपाय ये हो सकता है कि जो छोटे उद्योगों द्वारा इनपुट पर जो अदा किया गया जीएसटी है तो उसको यदि कंपाउंड स्कीम के तहत उनको नहीं मिल रहा है ठीक से रिफंड, तो सरकार क्या करे उसके लिए कि कैश उनको रिफंड करे, नकद के रूप में ये रिफंड दिया जाए, तब जाकर के कंपोजिशन स्कीम की जो सार्थकता है वो सिद्ध हो सकता है, उनको लाभ भी मिल सकेगा छोटे उद्योगों को अच्छे तरीके से।
पांचवा सजेशन राइटर का ये है कि जो सरकारी शिक्षा है तो उसका निजीकरण कर दिया जाए। तो सरकारी शिक्षा का जो निजीकरण हो जाएगा तो उससे क्या आउटपुट मिलेंगे कि जो जैसे कि सरकार उच्च शिक्षा और शोध संस्था में क्या है कि ईमानदार व्यक्ति को शीर्ष पदों पर तो नियुक्त किया है, ठीक है, जो कि अच्छा अच्छी बात भी है, लेकिन ये कुछ कुछ ही लोग पूरे तंत्र को अच्छे तरीके से नहीं संभाल सकते हैं। तो इन संस्थाओं में जो सामान्य जो अध्यापक है अथवा जो वैज्ञानिक प्रवृत्ति है तो ये अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हो पाई, वो ज्यों की त्यों ही बनी हुई है। तो यहाँ पर सामान्य अध्यापक उनको भी वेतन मिलना सुनिश्चित है, लेकिन चाहे वो पढ़ाएँ या ना पढ़ाएँ, मतलब कि गुणवत्ता पर ध्यान नहीं दिया जा रहा, एक प्रकार से कह सकते हैं कि उनका एक सिक्योर जोन पे चले गए हैं कि उनको पेमेंट तो फिक्स ही है, इसीलिए उनकी जो गुणवत्ता होती है तो वो निश्चित तौर पे गिर जाती है, वो ज़्यादा ध्यान इस दिशा पे नहीं दिया जाता है। तो इसलिए वो यहाँ पर इसका जो बैकअप सपोर्ट की बात करें तो कोचिंग वगैरह बैकअप सपोर्ट दे सकते हैं इनकी जो मतलब एजुकेशन पे है, तो इसको निजीकरण के लिए इसीलिए मतलब कि प्रेरित करना चाहिए। ये जो व्यवस्था है तो शीर्ष पर ईमानदार व्यक्तियों की नियुक्ति से नहीं सुधरेगी। इसमें क्या करना चाहिए कि ज़रूरी ये है कि सरकार पूरे ही सरकारी शिक्षा तंत्र का निजीकरण कर दे, ये राइटर के व्यू हैं। तो और उसके निजीकरण से क्या होगा कि जो रकम मिलेगी तो उस रकम का क्या कर दे कि हर वर्ष जो व्यय होता है, व्यय होती है रकम, तो उसमें जो देश के सभी युवा हैं उनको एक प्रकार से मुफ्त वाउचर की उन्होंने बात की है कि मुफ्त वाउचर बांटे जाएँ स्टूडेंट को। तो इससे क्या होगा कि एक प्रतिस्पर्धा का माहौल क्रिएट होगा मुफ्त वाउचर वाउचर बांटने से। जैसे कि वो जैसे कोई भी अब स्टूडेंट है तो वो अपने मनचाहे शैक्षणिक संस्थानों में एडमिशन ले सकता है। तो क्या होगा कि एक प्रकार से प्रतिस्पर्धा संस्थानों में गुणवत्ता को लेकर के होड़ होड़ सी मच जाएगी। तो अधिक से अधिक, क्योंकि वो भी अधिक से अधिक वाउचर जुटाना चाहेंगे तो निश्चित तौर पर क्वालिटी इंप्रूवमेंट होगी इसमें। तो इससे जो कॉलेजों का स्तर है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि अपग्रेड होगा, है ना, सुधार उसमें होगा। और इसका जो है तो विशेष प्रभाव जो है तो सेवा क्षेत्र पर ही पड़ेगा। जैसे आने वाले जो समय में जो मैन्युफैक्चरिंग में रोज़गार जो है तो कम बनेंगे और वही सेवा क्षेत्र में रोज़गार के जो आसार हैं ज़्यादा दिख रहे हैं। वैसे भी अपनी इकोनॉमी जो जो है तो डायरेक्ट ही सेकेंडरी मैन उसको छोड़ करके डायरेक्ट सर्विस सेक्टर पे वैसे भी जंप कर गई है। तो इससे क्या है कि जो तो सर्विस सेक्टर को ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। आगे आने वाले समय भी सर्विस सेक्टर का ही होगा यहाँ पास। तो जैसे कि हमारी उच्च शिक्षा व्यवस्था है तो सुचारू रूप से भी चलने लगेगी और हमारे जो युवा हैं तो सर्विस सेक्टर पे जैसे तो ये ऑनलाइन ट्यूशन दे सकते हैं, वही अनुवाद के क्षेत्र में भी काफ़ी अच्छे काम कर सकते हैं और स्वास्थ्य पर्यटन जैसे बहुत ही ऐसे सर्विस क्षेत्र के सेक्टर हैं जहाँ पास ही हम अपनी सुविधा सर्विस दे सकते हैं। वैश्विक दृष्टिकोण से भी ये काफ़ी मतलब अपनी सेवाएँ दे सकते हैं आप। तो जो हमारे युवा हैं तो ऑनलाइन ट्यूशन वगैरह तो पूरी चीज़ तो ये विश्व स्तर पर भी एक प्रकार से हम अपने सर्विस को एक्सपोर्ट करेंगे। तो इससे भी कुछ मतलब कि मंदी को, मंदी की जो समस्या है तो बहुत कुछ इससे मतलब कि कंट्रोल कंट्रोल किया जा सकता है और इन कदमों को पूरी तरह से लागू कर दिया जाए तो निश्चित तौर पे ये यहाँ पर राइटर के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो हमारे आर्थिक विकास का जो दर है तो दस प्रतिशत के आसपास पहुँचने, पहुँच सकता है। तो मतलब कि एक काफ़ी इनोवेटिव इन्होंने सजेशन दिया है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे।
ये जनसत्ता का आर्टिकल है। जैसे कि अभी हाल ही में जो ए, सूचना आरटीआई में सुप्रीम कोर्ट ने मतलब कि एनजीओ को भी इसमें इंक्लूड करने की बात की है, तो उसमें उसी बारे में ये आर्टिकल कहता है कि जैसे हमारे जो सूचना का अधिकार है आज लगभग चौदह साल बीत बीत गए हैं, लेकिन यहाँ पर सरकार उसकी जो मदद से जो चलने वाली संस्थाएँ जैसे एनजीओ वगैरह है तो उनमें अच्छे तरीके से पारदर्शिता लाने का प्रयास तो हो रहा है, लेकिन अभी पूरी तरह से वो हासिल नहीं हो पाया है। पारदर्शिता के ज़रिए हालांकि क्या है कि सरकार उसकी मदद से होने वाले संस्थानों के कामकाज में पारदर्शिता लाया जाए, लेकिन जनता का हित भी इससे सुनिश्चित हो सके, जिसलिए पारदर्शिता से। तो क्या है कि हालांकि जो पूरा सरकारी तंत्र तो उसकी कार्यशैली पर भी इसका काफ़ी सकारात्मक असर होगा, जब पारदर्शिता पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित होगी तो। और आम लोग भी जो है तो किसी भी कार्यालय से वैसी सूचनाएं प्राप्त कर सकेंगे जो आवश्यक जानकारियाँ होंगी, जिनके बारे में उन्हें मतलब कि ज़रूरत होगी। और साथ ही इस कानून ने जो है तो आम नागरिकों को बहुत ही ज़्यादा मतलब एक सशक्त किया है और साथ ही सरकारी जो तंत्र है तो उसमें भी काफ़ी पारदर्शिता लाने का प्रयास किया है और जवाबदेही भी इससे काफ़ी सुनिश्चित हुई है सूचना के अधिकार के तहत। लेकिन एक प्रकार से एक हथियार बना है, लेकिन यहाँ पर इसके जो असर का अंदाज़ा तो इससे भी लगाया जा सकता है। कई संस्थान तो इस कानून को अपनी सुविधा में एक बड़ी बाधा मानने लगे थे और ख़ास तौर पे ये देखा जाए तो ये एनजीओ क्षेत्र इसमें से ज़्यादा है कि एनजीओ वगैरह हैं, तो ये संगठन जो हैं तो खुद को इसके दायरे से मुक्त करना मुक्त रखना चाहते हैं। जैसे कि उनके कामकाज में सरकारी अनुदानों की एक बड़ी ही भूमिका होती है, सरकार तो उनको फंड करती है, लेकिन फिर भी ये अपनी पूरी सूचनाएँ सर यहाँ पास जो है तो पब्लिक पोर्टल पर नहीं रखना चाहते हैं, इससे ये बचते हैं। लेकिन काफ़ी अच्छी खासी फंड सरकार से इनको मिलता है जबकि तो आखिर उन्हें भी तो जनता के हित में काम करने करना ही चाहिए और जवाबदेही उनकी भी सुनिश्चित होना चाहिए, क्योंकि वो भी तो सरकार से फंड लेते हैं। तो यहाँ पास से जो है तो वो उन्हें मतलब कि यही जो गैर सरकारी संगठन है उनको भी सूचना अधिकार के कानून के दायरे में लाने की जो मांग तो काफ़ी लंबे समय से चल रही थी, जिसको मतलब कि भी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में कहा है कि जो सरकार से मोटी राशि पाने वाले जो गैर सरकारी संगठन हैं तो सूचना का अधिकार कानून के तहत लोगों को सूचना मुहैया कराने के लिए वो भी एक अब बाध्य हैं। तो इसके अलावा अदालत के मुताबिक प्रत्यक्ष रियायती दर पर ज़मीन के रूप में अप्रत्यक्ष रूप से पर्याप्त सहायता पाने वाले स्कूल, कॉलेज और अस्पताल जैसे संस्थान हैं, वो भी आरटीआई कानून के तहत नागरिकों को सूचना उपलब्ध कराने उनको भी करानी होगी। हालांकि इस तरह के संगठन या संस्थान के जो संदर्भ में आरटीआई कानून के लागू होने के जो दायरे हैं तो दायरे तो उसको भी लंबे समय से मतलब ये पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पाया है। तो जैसे देश भर में बहुत से ऐसे गैर सरकारी संगठन एनजीओ वगैरह काम कर रहे हैं जो कि सरकार से काफ़ी अच्छी खासी रकम लेते तो हैं, लेकिन वो अपनी पूरी अनुदान लेने में तो बिल्कुल कतराते हैं, लेकिन जब ब्यौरा देने की बातें आती है, पारदर्शिता बरतने की बातें आती है, तब उससे कतराते हैं।
तो वो उस चीज़ को नहीं प्रोवाइड करवाते हैं। तो बल्कि इस कानून से मुक्त होने की उम्मीद में जो शैक्षणिक संस्थान उनको संचालित करने वाले कुछ एनजीओ वगैरह हैं, जैसे कई स्कूल, कॉलेज हैं, संगठन हैं, उन्होंने शीर्ष अदालत में भी में ही जो दावा किया था कि एनजीओ वगैरह को आरटीआई से दायरे से बाहर रखा जाए, लेकिन जो सूचना का अधिकार अधिकार है कानून तो उसमें प्रावधान हालाँकि किया गया था कि जो सरकार से सहायता लेने वाले एनजीओ हैं, अन्य संस्थान हैं, उनको अपनी आय से संबंधित जो सारी जानकारी है तो अपनी वेबसाइटों पर सार्वजनिक करनी होगी। ये स्पष्ट तौर पे हालाँकि आरटीआई कानून में भी था, लेकिन उसको ठीक तरीके से उसका पालन नहीं हो रहा था। हालाँकि जो सुप्रीम कोर्ट का जो हाल का जो फैसला है तो काफ़ी कुछ स्पष्ट करता है तो कि मतलब अब एनजीओ जो है तो सरकार से जो ये फंड लेते हैं तो अनुदान उससे लेते हैं तो निश्चित तौर पे उन्हें मतलब अपनी जो जानकारी है तो उसको मुहैया कराना पड़ेगा जनता के बीच में। तो उससे निश्चित तौर पे उन्हें अपनी पूरी जानकारी इससे क्या है कि जवाबदेहिता सुनिश्चित होगी और इससे जो है तो मतलब कि लोगों का विश्वास ही बढ़ेगा तंत्रों पे। तो जो कि हमारे देश में काफ़ी मतलब एक प्रकार से सकारात्मक ही माहौल क्रिएट करेगा। तो इस आर्टिकल में नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं। यह है आयुष्मान भारत से संबंधित जो भी कुछ इसमें धांधली वगैरह देखी गई है तो उससे संबंधित ये एडिटोरियल है। यहाँ पर जैसे सरकार ने स्वास्थ्य बीमा योजना आयुष्मान जो लॉन्च की थी तेईस सितंबर को तो इसमें मतलब कि एक इसका जो बहुत ही सकारात्मक दृष्टिकोण से ये विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजनाओं में से कही जाती है। तो इसमें जो है तो बहुत ही ज़्यादा फर्जीवाड़ा देखने को मिला है। जैसे भी हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस में केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन जी ने भी बताया था कि इसमें जो है तो बारह सौ मामले जो हैं तो इस धोखाधड़ी के देखने को मिले हैं। और साथ ही यहाँ पर फ़िलहाल तो जो तीन सौ छिहत्तर अस्पताल हैं तो वो जांच के दायरे में है और तीन सौ अड़तीस अस्पताल के खिलाफ तो कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया गया। यानी कि जो इसमें बहुत ही गंभीर तरीके से भ्रष्टाचार और धांधली के मामले सामने आए तो ये सरकार हालाँकि इस चीज़ों पे काफ़ी सरकार की पैनी नज़र है तो इनको भी मतलब कि सही तरीके से इन समस्या उसको सॉर्ट आउट किया जा रहा है, उन पर जुर्माना भी लगाया गया है सरकार की तरफ से और उनको पैनल से हटाने की भी कार्रवाई की गई है। तो ये एक बेहतर तरीके से मतलब कि एक सरकार की तरफ से सख्त कार्रवाई भी संदेश ही देती है कि निश्चित तौर पे सरकार प्रतिबद्ध है पारदर्शिता के लिए। लेकिन यहाँ पर से जो ये ख़ास बात तो ये है कि जो संतान्य अस्पताल हैं तो इस योजना के पैनल से हटा भी दिया गया, यानी कि सरकार की तरफ से कठोर काफ़ी कदम उठाए भी गए हैं। और तो इसमें जो कुल डेढ़ करोड़ रुपए का जुर्माना भी इसमें सरकार ने मतलब लगाया है इन पे। तो ये जो सरकार का जो उद्देश्य था कि दस करोड़ परिवारों के कल्याण के लिए जो आयुष्मान योजना मतलब इसको लॉन्च किया गया था। लेकिन जो भारतीय शासन और समाज में जो व्याप्त भ्रष्टाचार है तो हालांकि राइटर के भी उसे मतलब कि ये तो स्वाभाविक ही था कि इसकी संभावना निश्चित तौर पे पाई जाती थी कि आयुष्मान जो भारत है तो उसमें क्रियान्वयन को लेकर तो पहले से ही कुछ शिकायतें गड़बड़ियाँ देखने को मिल रही थी। चाहे पैनल से जुड़े अस्पताल द्वारा लाभार्थी मरीज का इलाज से संबंधित इनकार करना हो या कुछ दवाई के भी कुछ ऐसे इशू देखने को मिले थे या कुछ इनसे मनमाना फीस वसूलने की भी बातें कुछ आ रही थी। लेकिन ये चीज़ें यहीं तक सीमित नहीं है, बल्कि जो फर्जी मरीज़ भी यहाँ तक कि बना करके और वहाँ से पैसे सरकार के उस पर ट्रांजैक्शन कर लेते थे। तो इस तरह के भी बहुत से कैसे आए, मतलब कि सरकार का जो पैसा होता था उसका दुरुपयोग भारी पैमाने पे हो रहा था। तो जो स्वास्थ्य बीमा योजना तो उसका मतलब कि गलत तरीके से उसका फंडिंग मतलब उसका फंड का दुरुपयोग किया जा रहा था। तो यहाँ पर लेकिन केंद्र सरकार की जो तो इन फर्जीवाड़ों पे काफ़ी कड़ी नज़र से मतलब इससे समय पर इन पे निगरानी भी कर रही है, तो जिससे कि समय पे कार्रवाई भी हो रही है। हालांकि सरकार ने ऐसे मामलों की पहचान के लिए व्यवस्थागत उपाय तो किए हैं, तो इस संदर्भ में जो सरकार ने यह करके मतलब कि अपनी प्रतिबद्धता जताई है कि जो फर्जीवाड़े में शामिल अस्पताल हैं उनको पैनल से भी हटाने की भी कार्रवाई की है। तो काफ़ी मतलब कि अच्छे संकेत ही, स्पष्ट संकेत भी हैं। और यहाँ पर यहाँ तक कि ये भी कहा गया है कि जो जो उनके नाम की, नाम योजना की जो आधिकारिक वेबसाइट पर भी डालकर सार्वजनिक कर दिए जाएंगे, जिससे कि थोड़ा सा क्या है कि उनकी छवि भी ख़राब होगी, तो इससे भी एक प्रकार से डर का माहौल होगा, तो इससे शायद तक है कुछ हद तक भ्रष्ट फर्जीवाड़े से निजात मिल सकती है। तो यहाँ पर जो है तो ये जो निजी पूंजी की जो बढ़ती भूमिका है यहाँ पास, तो एक प्रकार से भ्रष्टाचार काफ़ी बड़े पैमाने पे भी हो रहा है। जैसे निजी अस्पताल इसमें काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ये भी अब मतलब भ्रष्टाचार बहुत ही बड़े पैमाने पे कर रहे हैं। तो आयुष्मान योजना जो है तो उसमें सरकार के साथ साथ निजी अस्पताल भी बहुत ही ज़्यादा, सरकारी के साथ साथ निजी अस्पताल भी जुड़ गए हैं। तो इससे निजी अस्पतालों की जो संख्या है तो इसमें ज़्यादा है ना, तो इसीलिए जो है तो आधा से ज़्यादा तो मरीज़ इलाज के लिए यहीं आते हैं। तो ये भी बड़े पैमाने पर इसमें मतलब कि धांधली कर रहे हैं। तो इस तरह की उससे समस्या से के लिए सरकार को मतलब निश्चित तौर पे सरकार की भी काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है कि उस पर समय के साथ कार्रवाई कर रही है। तो बस आज के आर्टिकल में दोस्तों इतना ही। इस आर्टिकल पे आप निश्चित तौर पे अपने दोस्तों जो भी आपकी क्वेरीज हों तो इस आर्टिकल आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स पे उसको लिख करके निश्चित तौर पे मुझे बताएं, ताकि हम कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट भी कर सकें, आपके अकॉर्डिंग जो भी जैसी भी आपकी मतलब कि डिमांड है तो उसके हिसाब से कंटेंट भी प्रोवाइड करवा सकें। और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।